देखिए कि CSE से अगर आपको EMI पे करना है तो के से करना है मैं अभी आप लोग को दिखा रहा हूँ HDFC और Exist Bank मतलब अगर उसमें Finance किया है तो देखिए अभी simply TVS का हो या तो Mahindra का कोई भी हो तो simply आपको HDFC बोलके लिख दना है CSC में आके और यह में आप लुक देख सकते हो HDFC Bank, HDFC BC Login और HDFC Login, BF Login और HDFC EMI Collection तो simply देखिए कैसे यह में आपको कौन सा चाहिए कोला simply HDFC EMI Collection पर किलिक कर देना है किलिक करते हैं इलोर्न बोलके एक आएगा उपर में आप लोग देख सकते हो और यह में थोड़ा टाइम लेगा तो इस तरीके का इंस्ट्रक्शन फॉर वहली के लिए हमें सू होगा तो यह आपको खूदी पढ़ लेना है एक बार और हमें हिंदी और इंग्लिस में उपलगद है आप लोग अपनाई सब से पढ़िएगा और इसको पढ़ने के बाद में हमें इसको हटा देना है और यह में देखिए अगर आपको यह में लून मतलब प्रोडाइक करना है को में स्फफाइन इन्कूजन का नाम होगा तो देखे किस Mahindra Rural Housing Finance Limited, यहाँ पे EMI है, तो गाईस अगर यहाँ पर आपने मतलब किया है EMI पर क्लिक कर दना है और पे कर दना है, उसी तरही से यहाँ में देखे किस TBS Credit बोल के है अगर आपने TBS Credit मतलब यहाँ से Finance किया है तो TBS Credit Service Limited यहाँ पर देखे किस EMI है उसी तरह किसे यहां पर Mahindra and Mahindra Finance Service Limited तो देखे किस TBS का अगर है तो पे EMI पर क्लिक कर देना है पे EMI पर कलेक्ट कर देने के बाद में देखे किस EMI कलेक्शन यह में बोला जाएगा यू हाव एग्रिमेंट नंबर अगर आपने किया है एग्रिमेंट तो इस तरह किसे देखे किस और यह में इंटर लॉन एकाउंट नंबर देदेना है और यह में प्रसिट बटन पर क्लिक करके आप लोग कर सकते हों तो मेर कर सकते हो तो यह सी से सी सी से इस तरह की से यह में कलेक्शन होता है और देखेंगी यह वंक ने करना है तो इस तरीक से हमेн ऐसा होगा सुआप गाईश यह विडियो आप Лोगों काफी आच्छा लगा और अगर आपको वीडियो कर परप radi जीए विडियो को सक्रूहिद कर स्कूआ करकरिए त्र परेश कर लाइब उसे तरिविभी तो करता दो है कि आप गौह Rebecca